नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। So after a gap of few months एक बार फिर से दोस्तों Rohingya refugees जो हैं वो सुर्खियों में आ चुके हैं। नाउ Rohingyas के बारे में थोड़ी सी बेसिक जानकारी होनी काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे कुछ महीने पहले क्या हुआ था कि बांग्लादेश की गवर्नमेंट के द्वारा इन Rohingya refugees को दोस्तों एक पर्टिकुलर आइलैंड के ऊपर शिफ्ट करवाया गया था, जिस आइलैंड का नाम था Bhasan Char Island. और ये जो आप यहाँ पे फोटो देख पा रहे होंगे, ये वाली जो फोटो है दोस्तों, ये Bhasan Char Island के ऊपर जो बनाए गए रहने वाले कैंप्स हैं उनकी फोटोग्राफ है। नाउ यहां पर ये पर्टिकुलर खबर आने के बाद आज ये खबर सामने आ रही है कि Rohingya refugees, कई सारे ऐसे लोग हैं जो कि इस Bhasan Char Island से फ्ली करने की यानी कि भागने की कोशिश कर रहे हैं। सबसे पहले तो थोड़ी सी हम बैकग्राउंड को समझेंगे कि एग्जैक्टली Rohingya refugees जो हैं ये Bhasan Char Island में शिफ्ट क्यों करे गए थे। उसके बाद ये भी समझा जाएगा कि एग्जैक्टली आज क्या वजह है कि Rohingya refugees जो हैं वो इस पर्टिकुलर आइलैंड से भागने की कोशिश कर रही हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों मेरे साथ। सबसे पहले जान लीजिए 2016 में क्या हुआ था। 2016 में बेसिकली क्या हुआ था कि Rohingyas के ऊपर एक बहुत ही ज्यादा बड़ा आर्मी क्रैकडाउन हुआ था म्यांमार के रखाइन प्रोविंस में। म्यांमार का जो रखाइन प्रोविंस है आप यहाँ पे देख सकते होंगे, ये इंडियन ओशन के साथ टच करता है, बे ऑफ बंगाल से टच करता है दोस्तों। और इस रखाइन प्रोविंस में म्यांमार की मिलिट्री के द्वारा जो क्रैकडाउन हुआ था, इसकी वजह से यहां से ऐसा माना जाता है केवल रिपोर्ट्स के अनुसार कि 8 लाख के आसपास Rohingya लोग थे जो कि यहां से भाग पड़े थे। ये खबर आज से लगभग 5 साल पुरानी खबर है। और जब ये यहां से भागे थे, दुनिया भर के कई सारे देशों में इन्होंने भागने की कोशिश करी थी, लेकिन सबसे ज्यादा रिफ्यूजीज उस टाइम पर भागकर चले गए थे अपनी नेबरिंग कंट्री यानी कि बांग्लादेश में। इसमें से कई सारे लोग भारत में भी आए थे, लेकिन मैक्सिमम जो लोग हैं वो यहां पर भाग के बांग्लादेश के एरिया में चले गए थे, जिसमें कि बांग्लादेश का जो एरिया कॉक्स बाजार का एरिया है दोस्तों, यहां पर ये लोग रहने लग गए थे। कई सारे कंडीशंस ऐसे थे, कई सारी ऐसी यहां पे कैंप्स थी जो कि बनाई गई थी, लेकिन because इनकी जो संख्या थी बहुत ज्यादा है और कॉक्स बाजार का अपने आप में भी पॉपुलेशन काफी ज्यादा है, तो वहां पर कंडीशंस रहने वाली बहुत ही ज्यादा खराब हो चुकी थी। इट इज ऑफन सेड कि इनकी जो रहने वाली कंडीशंस थी काफी अनहाइजीनिक थी और काफी ज्यादा खराब हालातों में ये लोग रह रहे थे। दोस्तों Rohingya के जो लोग हैं ये एक स्टेटलेस लोग माने जाते हैं, यानी कि इनको कोई भी कंट्री दुनिया में रिकॉग्नाइज नहीं करती है, इनके पास कहीं पर भी नागरिकता अवेलेबल नहीं है। These are stateless Indo Aryan ethnic group जो कि प्रिडोमिनेंटली इस्लाम को फॉलो करते हैं और प्रिडोमिनेंटली कहां देखने को मिलते थे, म्यांमार के रखाइन स्टेट में देखने को मिलते थे। यहां पे बेसिकली क्या था कि म्यांमार ने कभी भी इनके धर्म को माना नहीं, म्यांमार ने कभी भी इनको Rohingya मुस्लिम्स नाम कहकर भी नहीं पुकारा। उनके अकॉर्डिंग ये केवल और केवल बंगालीज थे, जिसकी वजह से इनके ऊपर ये वाला पर्टिकुलर क्रैकडाउन हमें देखने को मिला था। अब यहां पर इन चीजों को ठीक करने के लिए बांग्लादेश सरकार की थोड़ी कोशिश जारी चलती रही। आप यहां पे देख भी सकते हैं, दो, 2018 की यह पर्टिकुलर खबर है, 2 साल के बाद, एक साल होने हो चुका था, एक दो साल हो चुके थे जब यहाँ पे Rohingya refugees रह रहे थे। दोस्तों यहाँ की जो पॉपुलेशन डेंसिटी थी वो लगभग डेढ़ टाइम से भी ज्यादा थी ऑफ that of Manila. ऐसा कहा जाता है दुनिया भर में फिलीपींस का जो कैपिटल है मनीला का, वहां की पॉपुलेशन डेंसिटी बहुत ज्यादा है।
उससे भी डेढ़ गुना के आसपास पॉपुलेशन डेंसिटी आपको देखने को मिलती है इस पर्टिकुलर कॉक्स बाजार की, जहां पर कि आपको इतने सारे Rohingya refugees देखने को मिल रहे थे। नाउ यहां पर बांग्लादेश गवर्नमेंट के द्वारा स्टेप लिया गया। स्टेप क्या लिया गया कि हम इन पर्टिकुलर Rohingya refugees को एक कॉक्स बाजार में से निकाल करके इस पर्टिकुलर आइलैंड के अंदर भेजने वाले हैं। तो यहां पर शिप की जर्नी शुरू करवाई गई और ये पूरी की पूरी मूवमेंट दोस्तों दिसंबर 2020 के आसपास करवाई गई थी, जब इन सभी के सभी लोगों को, Rohingya refugees को कॉक्स बाजार में से निकाल के, मेजॉरिटी लोगों की बात कर रहा हूं, Bhasan Char Island में शिफ्ट करवा दिया गया था। उस समय भी थोड़ी बहुत रेजिस्टेंस थी, यूएन की तरफ से रेजिस्टेंस भी आई थी कि आपने Bhasan Char Island में उनको शिफ्ट क्यों किया, क्योंकि वहां पर एमेनिटीज अवेलेबल नहीं है। लेकिन यहां पर फिर भी कई सारे लोग इस चीज को लेकर खुश भी थे, क्योंकि उनको यह था कि हम यहां से इस कंजेशन से निकलेंगे और एक नई जगह पे एक नए घर में जाके रहेंगे। इन्हीं सब चीजों के चलते अब जो लेटेस्ट चीज सामने आई है वो ये आई है कि कई सारे Rohingya refugees यहां से भाग निकले हैं। इसके बारे में आपके साथ मैं डिस्कशन करने वाला हूं। स्टार्ट करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल्स के ऊपर से कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप लोग चाहें तो मुझसे इंस्टाग्राम और सोशल मीडिया के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। राइट गाइस, ये लेटेस्ट खबर सामने आ रही है, Rohingyas fleeing from camps in fear of relocation. यहां पर देखिए जो लेटेस्ट खबर सामने आई है वो क्या है। लगभग 20 से भी ज्यादा Rohingya refugees हैं जो कि यहां से भाग चुके हैं। केवल 20 को अरेस्ट किया गया है, लेकिन ढाका पुलिस का, बांग्लादेश पुलिस का यह कहना है कि अभी तक हमें केवल 20 लोगों, हमने केवल 20 लोगों को पकड़ा है। There is a high possibility कि शायद यहां पर जो भागने वालों की संख्या है वो ज्यादा है। इन्होंने इनको पकड़ा नोआखाली में and they were arrested from the Ichhakhali Bangabandhu economic zone area under the Zorarganj police station. और जो लोग भागे थे इसमें दोस्तों, इसमें 11 जो थे ये चिल्ड्रन थे, 5 इसमें वुमेन थी और 4 इसमें जो थे ये पुरुष थे। आप यहाँ पे देख सकते हैं ढाका ट्रिब्यून की ये खबर है, 20 Rohingyas who fled Bhasan Char arrested in Chittagong. In fact अगर आप देखें ये वाली तो केवल एक खबर है, इसके पहले भी ऐसी खबरें कई बार सामने आई थी कि Rohingya refugees जो हैं वो अपने कैंप्स में से भागने की कोशिश करते रहते हैं। कई बार ऐसी खबरें सामने आती हैं कि 100 Rohingya refugees ने भागने की कोशिश करी। एक बार ये खबर सामने आई थी कि 84 Rohingya refugees ने भागने की कोशिश करी। तो ये चीजें काफी नॉर्मल है, but the bigger question is कि ये लोग यहां से भागने की कोशिश क्यों कर रहे हैं। सबसे पहली बात आपको बताना चाहूंगा, देखिए दोस्तों, बात आती है खाने की। अगर बात करते हैं बांग्लादेश में खाना किस प्रकार का खाया जाता है, जिस प्रकार का खाना वेस्ट बंगाल में लोग खाते हैं, बेसिकली राइस और फिश का बहुत ज्यादा सेवन होता है। लेकिन दोस्तों यहां पर जो Rohingya मुस्लिम्स हैं ये बेसिकली राइस और फिश डेली नहीं खा सकते हैं, ऐसा इन लोगों का ही कहना है। इनके साथ जो इंटरव्यूज हुए हैं उनका ये मानना है कि हम डेली ये वाला खाना नहीं खा सकते हैं, इसलिए हम लोग इन कैंप्स में से भागते हैं। लेकिन ये केवल एक कारण है। दूसरा कारण क्या है? दूसरा इंसान ये बोलता है कि जब तक बांग्लादेश की सरकार मुझे कोई काम करने का मौका नहीं देगी, इवन दो वो मुझे खाना अगर देते रहेंगे, मैं वो खाना नहीं खाऊंगा, मुझे यहाँ पे रोजगार चाहिए, क्योंकि जब तक मुझे रोजगार नहीं मिलेगा मैं हमेशा एक डर में जीता रहूंगा।
तीसरे नंबर पर एक कहानी ये भी आती है, कई सारी महिलाएं ये बोलती हैं कि हमें जो है सेल्फ डिग्निटी चाहिए, यानी कि हमें एक पहचान चाहिए, हमें एक आइडेंटिटी चाहिए, हमें केवल खाने और रोजगार से मतलब नहीं, जब तक आप हमें सेल्फ डिग्निटी नहीं देंगे तब तक हम यहां से भागने की कोशिश करते रहेंगे। नाउ इतना ही नहीं, मैंने आपको पहले बताया भी था कि जो Bhasan Char Island में जब इनको रिलोकेट किया गया था उस टाइम पर भी ये चीजें सामने आई थी कि क्योंकि Bhasan Char Island में उतनी सुविधाएं उपलब्ध नहीं हैं, शायद that could be the reason. लेकिन प्राइमरीली अगर आप देखें देयर आर मल्टीपल रीजंस जिसकी वजह से लोग यहां से भागने की कोशिश कर रहे हैं। बड़ा सवाल ये आता है भागकर जाते कहां हैं दोस्तों। देखिए ये कहानी आपके सामने मार्च 2021 की है। उस टाइम पर भी अगर आप देखें इक्यालीस Rohingya मुस्लिम्स थे जो कि यहां से भागने की कोशिश कर रहे थे। उस टाइम पर जो ये भागने की कोशिश कर रहे थे ये म्यांमार से भागने की कोशिश कर रहे थे और ये जा रहे थे मलेशिया की तरफ। और जो आपके Rohingya मुस्लिम्स बांग्लादेश के Bhasan Char Island में हैं, ये भी मलेशिया या फिर थाईलैंड जैसी कंट्रीज में भागने की काफी कोशिश करते रहते हैं। कई बार ये लोग भारत में आने की कोशिश भी करते हैं, लेकिन भारत में यहाँ पर थोड़ी पॉलिसीज का डिफरेंस है, उसके बारे में चर्चा फिलहाल मैं नहीं करने वाला हूं। बात करेंगे मलेशिया और थाईलैंड में ये लोग क्यों जाते हैं। दोस्तों मेन कारण इनका रिलीजन है, क्योंकि वहां पर इनको लगता है कि ये अपनी आइडेंटिटी को वापस शायद पा सकते हैं, इसीलिए मलेशिया और थाईलैंड की तरफ जाने की कोशिश करते रहते हैं। ये कहानी दोस्तों मार्च 2021 की है, बट चीजें इनके लिए वहां पर भी आसान नहीं है। कई सारे ऐसे रिसर्च पेपर सामने आए हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसी साल का रिसर्च पेपर सामने आया था कि trafficking issues plight of Rohingyas in Thailand, यानी कि थाईलैंड में जाकर भी इनके साथ जो है ज्यादा अच्छा बर्ताव नहीं हो रहा है। उसके बाद ये वाला पर्टिकुलर एक और इशू सामने आता है कि जिस कंट्री से ये भागे थे ये उसी कंट्री में वापस क्यों नहीं जा सकते, why can't they return to Myanmar, या फिर can they return to Myanmar. देखिए मैंने आपको शुरुआत में ही बता दिया था कि म्यांमार जो है वो Rohingyas को असल में रिकॉग्नाइज ही नहीं करता है। क्योंकि वो रिकॉग्नाइज ही नहीं करता है इसीलिए इनको लगता है कि वहां पर जाएंगे तो इनकी हालत और खराब हो सकती है। वो इनको केवल और केवल बंगालीज के रूप में ही रिकॉग्नाइज करते हैं और वहां पर आज भी Rohingya मुस्लिम्स के खिलाफ काफी ज्यादा भेदभाव जो है वो कायम है। इनफैक्ट म्यांमार एक बहुत बड़े ग्रुपिंग का हिस्सा है जिसका नाम है आसियान। आसियान का नाम आपने सुना होगा। This is an association of South East Asian nations. दोस्तों जो साउथ ईस्ट एशियन नेशंस का ये एसोसिएशन है वो भी आज तक इस संकट का अच्छे से कोई सोल्यूशन नहीं निकाल पाया है, इसीलिए म्यांमार में वापस जाना इनके लिए काफी मुश्किल है। ऊपर से आज की डेट में म्यांमार में वैसे ही तख्ता पलट होने के बाद मिलिट्री का राज चल रहा है, वहां पर ये लोग जाएंगे तो डेफिनेटली इनको काफी डर लग रहा है। इनफैक्ट अगर आप देखें ये म्यांमार के एक मिलिट्री लीडर का स्टेटमेंट है, इन्होंने कहा after we gained our independence the census only registered the words Bengali, Pakistani and Chittagong but never the word Rohingya, thus we never accepted it. और इन्होंने ऑलमोस्ट यहाँ पे क्लियर कर दिया है कि हम Rohingya refugees को वापस जो है अपनी कंट्री में एक्सेप्ट करने में इंटरेस्टेड नहीं है। ऑब्वियसली सिचुएशन इनके लिए काफी खराब है और इसीलिए अगर आप देखेंगे यूएन ने Rohingya मुस्लिम्स को ऐसा कहा है कि these are the most persecuted minority in the world. दोस्तों ये जो है स्टेटलेस हैं, दे आर मोस्ट परसिक्यूटेड, और आज की डेट में जो इनके हालात हैं शायद ही दुनिया में किसी और समूह के या किसी समुदाय के हालात होंगे।
सिचुएशंस काफी खराब हैं, इनका भागना जस्टिफाइड है नहीं जस्टिफाइड है, it's a very very subjective thing to say, but yes हम यही उम्मीद करते हैं कि जल्द से जल्द इनको लेकर कुछ ना कुछ सोल्यूशन या इनकी जो प्रॉब्लम्स हैं उनको कुछ ना कुछ लेकर सोल्यूशन सामने डेफिनेटली आए। फिलहाल के लिए दोस्तों वीडियो में इतना ही। जाने से पहले आपको बताना चाहूंगा Unacademy के दोस्तों प्राइसेस बढ़ने वाले हैं 1 अगस्त से। जो चीजें आपको ओपन मार्केट में 2.3 लाख में मिलती हैं, Unacademy आपको वही चीजें 57.5 थाउजेंड में प्रोवाइड करने के लिए यहां पर तैयार है। और 57.5 थाउजेंड के ऊपर भी आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलता है using my referral code ANIUPSC। Remember guys, इसमें आपको केवल डिस्काउंट ही नहीं बल्कि मेरी पर्सनल गाइडेंस भी अवेलेबल होती है। So be prepared to start your UPSC journey with me with Unacademy. इसके साथ आपको फ्री ऑप्शनल टेस्ट सीरीज मिलती है। इसके साथ ही आपको Unacademy पे नए बैचेस मिलते हैं जिसमें कि इंडिया के top educators आपको गाइड करेंगे, दिल्ली की फैकल्टी आपको गाइड करेगी और साथ में एक्स ब्यूरोक्रेट्स भी आपको गाइड करेंगे। इफ यू आर थिंकिंग कि अनलॉकिंग होने के बाद दिल्ली जाऊंगा, यू आर थिंकिंग रॉन्ग, क्योंकि दिल्ली के लोग तो ऑलरेडी Unacademy पर आ चुके हैं और यहां पर आपके पढ़ाने के लिए आपको उत्सुक हैं। इसके अलावा मैं भी आपको पढ़ाऊंगा इंडियन ज्योग्राफी और इंडियन पॉलिटी, जिसके ऑलरेडी कोर्सेज चल रहे हैं Unacademy प्लेटफॉर्म के ऊपर। दोस्तों जीएस की टेस्ट सीरीज भी आपको अवेलेबल होगी, 80 टेस्ट जीएस के होंगे, 50 प्रीलिम्स के, 30 मेंस के। एंड अगर आप 2 साल का लेते हैं सब्सक्रिप्शन तो आपको 1 साल का validity completely free of cost provide करवा दिया जाएगा। किताब सीरीज अभी भी चल रही है, इसमें भी आप लोग एनरोल कर सकते हैं। Also don't forget to enroll in the victory series. दोस्तों अगली क्लास होने वाली है 22 ऑफ जुलाई को, जिसमें दोपहर 2 बजे आपसे मुलाकात होगी, यानी कि कल दोपहर आपसे मुलाकात होगी। इसके बाद दोस्तों कॉम्बैट में हिस्सा ले सकते हैं using my referral code ANIUPSC and also the free test series using my code ANIUPSC। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.